आप लोगों के विश्वास के ऊपर फिर से ये फैसला लिया गया कि अवकिमार अशोक बर्मा को उमीद्वार बना करके खानिया से पिनाव गया। आप कारिये करता हूं से एक बात खुल करके पूछना चाता हूं। कई विचले तो नहीं हो जाओगे। पूरी मजबूती के साथ जैसे पहले पार्टी के उमीद्वार को अपना वोट की ताकत दे करके विधान सभा में बेजते थे। चाहे हो अपनी जुम्मेबारी निभाई को निभाई है। लेकिन आप लोगों ने हमेशा बड़े मजबूती के साथ जिसको भी पार्टी ने उमीद्वार बना करके बेजा था। उसको एक बड़ी ताकत के साथ जिदा करके अपनी पार्टी को जहां सरसा जिला के अंदर मजबूत करने का काम क्या वहीं पूरे प्रदेश में मैसेज आपने दिया था कि इंडियन नेशनल लोगडल पार्टी को कोई कमजोर नहीं कर सकता है। इसलिए आज उससे ज्यादा बड़ी जरूरत है। अब की बार आपको जहां पार्टी के साधान कारिय करता को एक एक वोट देखर के फिर से भारी मतों से जिताना है। वहां इसके चुनाव को क्योंकि जो साधान व्यक्ति होता है। इसके सामने बहुत सारी दिक्कत और कटनाई होता है। उसके सामने आर्थिक दिक्कत सबसे बड़ी होता है। और यहां तो ऐसे लोग चुनाव लड़ रहे हैं। जिनके पास अथा पैसा है। जो पैसे के बलभूतें पे कहीं लोगों का इमान खरीदना चाहते हैं। जो लगातार मार रहते हैं। जुनाव का समय जो आता है तो बीच में आकर के कहीं अपने आपको नेता स्थापित करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को सबक मिले जो पैसे के बल्मुते पे हमारा इमान खराइद मतिरी ने की कुशिश कर दे और ऐसे साथी को जिता करके मेजे जिसने हमेशा इंडियन नैशनल लोगडल पारिटी के पत्पी अपनी आस्ता वैक्ट करी चौधरी देविलाल की नीचियों को आगे ब कहीं जरासी में जगह नहीं होनी चाहिए क्योंकि चोधरी देविलाल की वजये से अगर इस इस इलाके के अंदर खासकर कि शर्था इलाएंघन के है गरीब और केवल चोधरी देवलाल और चोधरी अंपरका चुटाला की वज़े से हैं यहाँ पे चाई को नैरों का जाड़ भिछाने की बात थी चाई को रुजगार और नोकरी देने की बात थी चाई को शड़क और बिजली देने की बात थी चाहे कोई पीने के पाणी की विवस्ता करने की बात थे चाहे कोई बच्चों के लिए स्कूल और पॉलेज बनाने की बात थे और चाहे किसी गरीब आजमी के साथ नयाय हो इसके लिए उसके साथ कोई ताकत बन करके खड़ा हुआ तो ऐसा समय भी आप लोग में से बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हैं जिन्हों ने देखा है कि आजादी से पहले किस तरह से गरीब आजमी का सोशन इस देश में हुआ करता था और देश की आजादी के बाद जब कांग्रेस सत्ता में आगी थी तो कांग्रेस पार्टी के लोग भी धनाड लोगों के साथ खड़े होकर के कमजोर आजमी को सोशन करने का काम करते थे अगर उनका कोई विरोध करता था तो केवल चोधरी देविलाल थे जो इस बात्ता विरोध करते थे गरीब की मदद करते थे यहां कुछ ऐसे गाम भी है जिन गाओं के अंदर है बड़े-बड़े धनाड सेठों की जमीने वग करते थे और उन जमीनों के उपर मुझारिय के रूप में काम करने वड़ा जो गरीब आजमी था उसको किस तरे से वो पैसे वाड़े लोग सरकार के साथ मिल करके जमीनों से उनको बार करने की कोशीश करते थे चोधरी देविलाल असर सक्स था उस वकत में जो गरीब के साथ लट ले करके खड़ा हो जाता था कि पहली गोली मेजे लगेगी पहला कोई लट मुझे मारेगा फिर तेरी जमीन की तरफ कोई देखेगा कितने लोगों को जिनको उजाजने का प्रियास किया गया था चोधरी देविलाल ने उनको पशाने का था उन जमीनों में कहां से पाणी आये ऐसे उन जमीनों में फसले पके उसके लिए नेरे मणाई नेरों का जाल बिचाया और खास करके यह मारा जो नाणी की बैल्ट है यहां तो इस किसम के हलात थे कि अगर यह पुलका निर्माण ना चोधरी देविलाल कराते हैं तो हम लोग कहला बाद भी नहीं जा सकते थे हमारे पास तो एलाबाद जाने के लिए भी रस्तानी थे जो काम उनों ने कराए अगर हम उन कामों को सोचे देखें तो फिर हर वै पीच में एक ऐसे साधान साथी को अमने आपका साथी बनाया है तो मैं उमीद करूँगा कि जहां आप सब लोग राजनतिक तोर पे वोट ले करके इनको मजबूत करने का काम करोगे वह आर्थिक रूप से इनकी भदत करके इन पैसे बाड़े लोगों कुछ सबग सिखाने करोगे इस काम को सारे कोई कमी दो कोन छोड़ जोगा मेरा आगा हां बरो तड़के ने कटी फेर लांकाड जाओते हैं मजबूतियों जिताओगा एक मारी हाथ खड़ा करो सारा ब्यान डट्रिये लागांगा कई लोगान बड़ी गलत्यमी है कई लोग आप मानगे ताल है क कि राणियों में सुने ड़े ते थारो दाव लगाया इसे दाव लगाना आना तो सुनुक सिखायो और थारे साथी ने ज्यादों ज्यादा बोटों जिता देए तो बस मैं तो धर्माई बात कर रहे हो कोशिश करूंगा समय निकाड़ूंगा कि थारे राणियों गा जिका बड़ा बड़ा गाम है मेरो परियास तोर है वहां मानगे तालों कि हर गाम में आगे थारों मिल गे थारों भोट मांगे अर अशोपने जितान की थारों अपील करूंगा लेकिन अगर फेर भी कोई ज्यादा समयदी निकाल पाए क्योंकि 90-90 विधानसवाग श्यत्र में ज अगला तस तिन लगातार मेरी जुम्मे बारी रहेगी हर्याना परदेश गालगलग बिधानसवाग श्यत्र में जाने की लेकिन मेरी परियास और पोशिश रहेगी कि मैं ज़ादा समय थार खातर भी निकालू ताकि की भी महारेपारटी के कार्ये करता गशाफ में कोई छो तारे बीच में तो थोड़ी देर पहला में कोई ब्रह्म पैदा होगे, ओपनी होगे, अब निकल गे होगे, या है उत्ता ही कोई है, आने वे छोटा सो किस्टो सुना जो थारा समझ माज़े सी सारी बश्टा, एक दफा सरदार प्रताप सिंग केरो पंजाब दर चीफ पनिस् बादनामैं कोईा बड़ी बड़ी संद्का थेको नी जर्ने ली रोड़ी होगे। दिल्ली उचंडिगडगों चिकोंड़कों रस्तो है, जर्नेली रस्तो हों तो और जर्नेली रस्तों मतलब हो कि जंगल यहazar तरा गあります, प्रेस्ट को रोड बनागे रुके और चंडिगर गया सागे दिलीन जोड़ेड़ों पतली छोटी सड़की है वी वकत में चीफ फिनिस्ट गया सागे लंबी चोड़ी फोज भी कौन चालता एक प्रिस को शिपाई आगे बैठ जाओं तो चीफ फिनिस्ट पिछ सीपर बैठ तो ड्राइवर हूं थी ना कोई पाईलेटी ना इस्पोर्टी ना कोई और कोई शोष्यवाजी चोड़ी देवलाल और प्रताप शिंग कहरों दोनों दिल्ली उचंडिगर जाओं रस्तन दिन चिप गयो और देरो हो गयो गाटी की लाइट जिराई एक खरगोष गाटी का सामना आगे और खरगोष जित सामना आगे हो तो गाटी का आगे भाजन आगे हो पुराणी अंवेस्ट्रे का रहा हूं थी स्पीड भी चाड़ी स्पटास की मसा हूं थी जाधा तेज कोई चला हूं तो तो ब्रेकों लागता है तो आगा आगे सुच्यों दोड़े हो तो के साल के पूछमी उट लिए देवलालना की जेडा सेड आगे कुदो अंदर लेपासए जान आगे कि पैसला क्यों नहीं ले लेट जागागा यह विचलीत हो गया यह सोई फीजती टैर दित ले आके मरेगा और उतनी देर में टैर के निचे आ जाए सई विचलित है थाने विचलित करता पिरे थाने विचलित होने जरूरत नहीं है मारा फैसला बड़ा कड़ा और बड़ा स्टिक और बड़ा स्पर्श्ट मारा खात्तर पार्टी को कारिये करता जो को है परिवार कर सदस्यों बहुत ज्यादा बड़ा है परिवारा में तो थे मानगे चलो किश्वी इशो परिवार है थे मुने एक में बता दे जक्काम भाई भाई न्यारा ने वे कोई एक परिवार इशो बता देव जक्काम काको भतीजो ने रोने वे लेकिन मानगे चलो कोई की मुन भाग्या लेगे नहीं जासके कोई की किस्मत नहीं खोशके कोई की की ताकत नहीं खोशके कि कि अलत खड़े ओगे राब आत थाने कव है कि प्रेक ठां तो थे कठी गलत रस्तों ना पकड़ बैठे तो हर आलत गय मां चोदरी देविलाल गाशागर सदां खड़ा रहे और चोदरी देविलाल ने ताकत दिये आज चोदरी देविलाल की पार्टी जेकिए वाए कि शोड़ंगो बने को जिकम है इंगे एक भी पार्टी गन स्पस्ट भूमत नहीं आओको अर जद स्पस्ट भूमत नहीं आओको तो इंडियन डैशनल लोगदन पार्टी का अगर पंदरा वीश पहली आजिता जीतिया तो मेरो मोटो सोदेबाज भी है तो फेटिस अगरा मेर करनांगी सारी नमज है ऐसो बेद हुआं खात्र में कि मोटो फिष्टी इलाज कर जूँआ नाड़ी पगड़े तो अमीद करूँगा कि ते अशोक ने चितान खात्र कोई कोर कसर ने छोड़ोगा ने छोड़ोगा नहीं बहुत जन्यवाद है बहुत बहुत तन्वास अब इस दिए बने जाहत ताहिए जानों कई जियां अब आज हो फारी जिम्मे बारी है तब तर चलानों कि मोट जुनाव लट जीक है अन्यवाद जीक है बहुत मजबुत जीक है अज़ाद जीक है